हे फ्रेंड्स, मैं रमेश सर आपके अपने YouTube channel the study for ambition में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज से जो है मॉडर्न India को स्टार्ट कर रहे हैं और मॉडर्न India के अंतर्गत ये देख रहे हैं कि इसकी शुरुआत कहां से हो रही है, यानी कि एंशिएंट, मेडुअल और मॉडर्न को देखा जाए तो सबके अपने एक समय काल और सन बटे हुए हैं। इसके अंतर्गत देखा जाए मॉडर्न India, India के अंतर्गत, तो मॉडर्न India के अंतर्गत अग, आ, इसका जो शासनकाल है या समय है वो ये है 1707, यानी कि 1707 से मॉडर्न India की शुरुआत होती है जब Aurangzeb की मृत्यु होती है। यद्यपि कि Aurangzeb के बारे में मैं मेडुअल हिस्ट्री में आपको बताऊंगा, परंतु जो है 1707 में जब Aurangzeb की मृत्यु हो जाती है उसके बाद जो है यहाँ से मॉडर्न India या आधुनिक भारत की शुरुआत होती है। मॉडर्न India की को देखा जाए तो जब Aurangzeb की मृत्यु होती है का समय, समय और काल परिस्थितियों को मद्देनजर रखते हुए अगर देखा जाए तो Aurangzeb की मृत्यु के बाद मुगल शासक में जो शक्तिशाली अधिकार रखने वाला मुगल शासक कोई नहीं बचा। जब कोई भी मुगल शासक जबरदस्त सर्वोच्च शक्ति वाला और पावरफुल शासन करने वाला अगर जब, जब कोई नहीं बचा, ऐसे कंडीशन में British गवर्नमेंट जो है अपना पांव बुरी तरह Aurangzeb के मरने के बाद कंडीशन बदलता है। यानी कि अगर हम ये कहें कि Aurangzeb की मृत्यु के बाद उसके जो जीवित तीन पुत्र थे, उस जीवित तीन पुत्रों के द्वारा जो है शासन को चलाने का प्रयत्न किया गया। यद्यपि कि इन तीनों में जो शक्तिशाली अगर मिला तो वो था muazim. वैसे इनके पुत्रों के जो जीवित पुत्र थे, एक muazim था, आज दूसरा Azam था और तीसरा combox था। यानी कि इसमें जो है Azam बड़ा था, muazim बीच वाला यानी बड़ा से छोटा था और सबसे छोटा combox था। अब ऐसे कंडीशन में इन तीनों ने शासन व्यवस्था को संभालने की पुरजोर कोशिश की, परंतु कंडीशन कुछ ऐसा हुआ कि muazim जो है शासक बना। muazim Bahadur Shah प्रथम के नाम से ये अपने राजगद्दी पे बैठता है और अपनी शासन व्यवस्था चलाने का प्रयत्न करता है। वैसे ये 1707 से लेकर ये अपनी शासन व्यवस्था को चलाने के लिए लगभग 1712 तक ये प्रयत्न किया, परंतु जो है इसकी जो है कुछ ऐसी प्रणाली थी जिसके वजह से ये जिस तरह से Aurangzeb जैसे शासक शासन किए वैसे ये नहीं कर पाया, क्योंकि इसकी प्रशासनिक व्यवस्था पूरी तरह से उदासीन थी। और यहाँ तक ये भी कह सकते हैं कि उसमें जो है इसका उत्तरदायित्व और जिम्मेदारी नाम की चीज़ नहीं थी। तो आइए सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि Aurangzeb की मृत्यु कहाँ पे हुई, कब हुई। तो Aurangzeb की मृत्यु जो है अलग-अलग, जैसे एस के पांडे बताते हैं कि ये, ये मार्च में हुई है, यानी कि ये Aurangzeb की मृत्यु मार्च में हुई है और वहीं पे एनसीईआरटी बताती है कि ये 20 जनवरी को हुई है। तो आप 20 जनवरी को आप ऑथेंटिक मानिए क्योंकि ये एनसीईआरटी है। यद्यपि मैं देने के लिए दोनों दे दिया हूँ। यदि विकल्प में आपको ये देता है कि ये 3 मार्च को इसकी मृत्यु हुई है तो आप 3 मार्च को दीजिए, अगर 20 जनवरी को बता रहा है तो 20 जनवरी को टिक लगाइएगा। तो आप एथेंटिक रूप से अगर देखा जाए, क्योंकि जब भी पेपर को सॉल्व किया जाता है आयोग के माध्यम से, तो ऐसे में ये देखा जाता है कि एनसीईआरटी क्या कह रही है। तो एनसीईआरटी जो 20 जनवरी बता रही है तो आप 20 जनवरी इसको सही मानिएगा। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि Aurangzeb की मृत्यु होती कहाँ है। तो ये Ahmednagar में इसकी मृत्यु होती है Aurangzeb की। ये Ahmednagar में स्थित था जिस समय इसका अंतिम समय चल रहा था, तो Ahmednagar में इसकी मृत्यु होती है। उसके बाद जो है इसके जीवित पुत्रों की संख्या 3 होती है, जिसे मैं आपको बता चुका हूँ। यद्यपि कि muazim, Azam और combox, इन तीनों को देखा जाए तो तीनों को जो है अपने जीवित काल में ही अलग-अलग सूबों का ये गवर्नर बना के रखा था। यानी कि किसको कहाँ का सूबा दिया गया था। जैसे muazim को देखा जाए तो ये काबुल का इसको मिला हुआ था, गुजरात का मिला था Azam को, और combox का मिला था Bijapur का। यानी तीनों को तीन जगह का गवर्नर बना दिया था। प्रशासनिक व्यवस्था वहाँ का ये लोग देख रहे थे। ऐसे कंडीशन में जब इसकी मृत्यु होती है तो मृत्यु के बाद जो है वसीयत में, मृत्यु के पहले ही इन्होंने अपनी वसीयतनामा कर रखी थी और वसीयतनामा में ये Aurangzeb ने ये पूरी तरह से ये सबको सूबों में बांट दिया था कि किस सूबा में कौन वहाँ का शासक रहेगा। तो ऐसे कंडीशन में देखा जाए तो Aurangzeb के समय में सूबों की संख्या 20 थी, यानी 20 सूबों को Aurangzeb अपने पास जीत के रखा था और वो सूबों को ये तीन जगह तीन भागों में बांट दिया वसीयतनामा के अंतर्गत। तो सबसे पहले देखा जाए muazim को। muazim यानी कि इनके कई नाम है, muazim के कई नाम है, Bahādur Shah Pratham भी इसको कहते हैं। आइए देखते हैं सबसे पहले muazim का क्या हुआ। तो muazim को उसने जो दिया था वो था बारह सूबों, मतलब muazim को बारह सूबों का उसे जो है अधिकार अधिकारी बना दिया था, यानी बारह सूबों का शासक muazim होगा, जिसकी राजधानी वो दिल्ली बताया था। यानी कि दिल्ली में राजधानी होगी muazim के बारह सूबों की। उसके बाद दूसरा Azam उसका जो था, Azam को क्या क्या दिया, Azam को आगरा, दक्कन, मालवा और गुजरात, ये चार जगह का सूबा दे दिया। यानी आगरा, दक्कन, मालवा और गुजरात, ये चार जगह Azam को मिला था। और ये आप उसके बाद तीसरा जो है देखा जाए तो जो सबसे छोटा बेटा था combox, combox को Bijapur और Hyderabad मिला था। अब यहाँ आप लोग एकदम पूरी तरह से इस बात से आश्वस्त हो जाइए कि जो यहाँ पे मैटर मैं आप लोगों को दे रहा हूँ इसमें किसी प्रकार का कन्फ्यूजन आपको होना नहीं चाहिए। यानी कि वसीयतनामा में अपने बीस सूबों को तीन भागों में बांट दिया था, जिसमें बारह सूबों को दे को दे रखा था।
को दिया था।
और बारह सूबों के बाद जो है जो Azam था, Azam को उसने चार जगह दिया था, आगरा, दक्कन, मालवा और गुजरात। आ, अब इसको जो देखा जाए Azam को ये चार सूबे मिल चुके थे और सबसे छोटा जो उसका लड़का था जिसे combox कहते हैं, combox को Hyderabad और Bijapur दिया था। यानी Hyderabad और Bijapur सूबा जो है इस काम काम combox को दिया था। अब यहाँ तक आप जो है पूरी तरह से क्लियर हो गए होंगे कि जो मैटर ये मिल रहा है आपको, इसमें ना तो कोई कन्फ्यूज़न है और ना ही किसी प्रकार का ना तो रटने के प्रॉब्लम है, ना ही इससे ज़्यादा जानने की ज़रूरत है। इससे ज़्यादा भी आप कुछ नहीं जान सकते क्योंकि इतना ही काफ़ी है इनके संदर्भ में। आगे अब चलते हैं कि उसके बाद होता क्या, Aurangzeb के मृत्यु के दौरान कंडीशन क्या था। और Aurangzeb की जब मृत्यु होती है उस समय जो है muazim काबुल में तो था ही, काबुल इसको मिला था, तो काबुल में muazim था। muazim को यानी Afghanistan से muazim चलता है, Afghanistan से muazim चलता है, रास्ते में ही अपने को, को वो लाहौर के पास अपने को ये बहादुर शाह के नाम से शासक घोषित कर देता है। यानी कि ये कहें कि ये Afghanistan में jamrud नामक स्थान पे ये muazim था, ये jamrud नामक स्थान पे Afghanistan में muazim था और उसने जो है वहाँ से दिल्ली के लिए चला और रास्ते में ही लाहौर के पास वो अपने को ये घोषणा कर दिया कि मैं बहादुर शाह के नाम से घोषणा कर दिया कि यहाँ का बादशाह मैं रहूँगा। यानी कि इसको देखा जाए कि muazim सीधा दिल्ली पहुंचा और रास्ते में लाहौर के निकट बहादुर शाह के नाम से अपने आप को बादशाह घोषित कर दिया। यानी कि वो टोटल जो है वहाँ का दिल्ली का शासक खुद को बना रखा था शुरू से ही। यद्यपि कि ये अपने पिता के भाई के पिता का भाई जो यानी कि Aurangzeb का भाई था के साथ, यद्यपि कि Aurangzeb और साजू शाह के बीच अच्छे संबंध नहीं थे, इसका फायदा उठाकर Aurangzeb का पुत्र ही muazim जो है शाह शुजा से मिलकर धीरे धीरे जो है शासन व्यवस्था या शासन प्रणाली या शासक बनने की पहले से ही वो क्लियर कर रखा था कि मेरे पिता के मरने के बाद मैं ही शासक बनूंगा। ऐसे कंडीशन में वो मौका मिला और लाहौर के निकट ही बहादुर शाह के नाम से अपने को बादशाह घोषित कर दिया। यहाँ तक रहा muazim का। उसके बाद muazim के जो है बहादुर शाह का जो बेटा था जिसे अजीम उस शान, बहादुर शाह के बेटे चार बेटे थे, उसको मैं बताऊंगा। अजीम उस शान ने आगरा पर अधिकार कर लिया, यानी कि जैसे वो muazim अपने को शासक घोषित किया, वैसे ही muazim का लड़का अपने आप को आगरा पर शासक बना लिया, यानी अजीम उस शान आगरा का शासक बन गया। यहाँ तक आप समझ गए होंगे, नहीं तो फिर से ये कंफ्यूजन दूर करिए कि क्या प्रॉब्लम आपको आ रही है। तो प्रॉब्लम आपको कुछ नहीं है, यहाँ सीधे सीधे काबुल में अपने आप को शासक घोषित करता है muazim, Aurangzeb का पुत्र जो दूसरे नंबर का था, ये अपने आप को वहाँ शासक घोषित करता है। उसके बाद जो है उसका जो लड़का रहता है वो अजीम उस शान, ये जो है आगरा पर अधिकार कर लेता है। ये रहा आगरा, ये अजीम उस शान के बारे में। उसके बाद अब आप देखिए होता क्या है कि combox ने अपने को Bijapur का बादशाह, यानी कि उस समय कंडीशन ये था कि जो जहां पे मिले कब्जा कर लो, अपने आप को शासक बना लो, वहां का शासक घोषित कर दो। तो combox जो जो सबसे छोटा था ये Bijapur का अपने को वो शासक बना दिया, यद्यपि कि Bijapur इसको मिला हुआ था, Bijapur इसको मिला हुआ था combox को। Azam ने आगरा पर अधिकार करने के लिए, Azam ने आगरा पर अधिकार करने के लिए आगरा के पास जजाऊ नामक शिविर लगाया, यानी जजाऊ में शिविर लगाया। अब समझिएगा बात को कि combox जो है Bijapur ले लिया, उसका muazim का लड़का जो है अजीम उस शान आगरा पे कब्जा कर लिया। तो जब आगरा आगरा पे कब्जा कर लिया अजीम उस शान, उसके बाद जो है Azam जो था वो कहा कि आगरा जो है मुझे चाहिए, और आगरा मुझे चाहिए यानी कि आगरा के पास वो शिविर लगाया, यानी जजाऊ में एक शिविर लगाया और शिविर लगाने के बाद एक युद्ध होता है, उसका परिणाम एक युद्ध में बदलता है। यानी कि muazim जो दूसरे नंबर का भाई था और Azam, इन दोनों के बीच जो है बीच जजायु का युद्ध होता है। आप बड़े प्यार से इसको समझिएगा, muazim और Azam के बीच एक युद्ध होता है, एक इन लोगों के बीच में एक वर्सेस एक युद्ध होता है जजायु के युद्ध नामक से। यानी कि जजायु का युद्ध जो है 18 जून को होता है, ये 1707 की ही बात है। 18 जून 1707 में ही एक युद्ध लड़ा जाता है, किसके किसके बीच? Azam और muazim के बीच। और उस युद्ध का जो परिणाम निकलता है, परिणाम ये होता है कि muazim उसमें पूरी तरह से हावी रहता है और Azam को परास्त भी करता है और मार भी डालता है। यानी कि इसमें Azam की मृत्यु होती है, साथ ही साथ Azam के दो पुत्र यहाँ पे मारे जाते हैं। यानी कि Azam के दो पुत्र भी मारे जाते हैं और Azam भी मारा जाता है। अगर मैं ये कहूँ कि Azam की वंशज खत्म होती है, यहाँ से Azam की पूरी तरह से ये वंशज ही खत्म हो गई। तो आगे देखिए क्या होता है, उसके बाद एक और युद्ध लड़ा जाता है जिसे Bijapur का युद्ध कहते हैं। ये जनवरी ये 1709 में लड़ा गया। जनवरी 1709 में ये युद्ध लड़ा गया, Bijapur का युद्ध। और Bijapur के युद्ध में बहा-, बहादुर शाह कह लीजिए या muazim कह लीजिए या शाह आलम प्रथम कह लीजिए, Bahādur Shah Pratham भी नाम है, शाह आलम प्रथम भी नाम है और muazim भी नाम है इसी का। और ये युद्ध जो लड़ा गया था Bahādur Shah Pratham प्लस combox के बीच, यानी कि जो सबसे छोटा भाई था, यानी सबसे छोटा भाई Azam को तो निपटा दिया था, Azam को तो उसने जजाऊ में निपटा दिया, उसके बाद बचता कौन है? उसका छोटा भाई जिसका नाम combox होता है, वो जो है Bijapur में एक युद्ध लड़ा जाता है और इस युद्ध में combox बुरी तरह से घायल हो जाता है। बुरी तरह से घायल कहने का मतलब यह है कि दूसरे दिन ही उसकी मृत्यु हो जाती है। बुरी तरह से घायल का यही सेंस है कि अब वो इस कंडीशन में नहीं था कि वो फिर से शासक बने, यानी दूसरे दिन मर जाता है। combox की मृत्यु हो जाती है और उसके बाद जो combox का पुत्र होता है इस युद्ध में वो भी मारा जाता है। देखा जाए तो muazim अपने Azam के पुत्रों को और Azam को भी लुढ़काया और यहाँ पे combox को और उसके पुत्र को भी लुढ़का दिया। अब पूरी तरह से वो स्वतंत्र हो गया, यानी अब यहाँ पे उसके वंशजों में किसी प्रकार का कोई भी विरोध करने वाला अब नहीं था। ऐसे कंडीशन में शाह आलम जो है टोटल अब बन गया क्या, शासक। और इसका शासन व्यवस्था या शासन काल जो है देखा जाए तो इसका 1707 से 12 तक इसका शासन चलता है। यानी बहादुर शाह प्रथम, शाह आलम प्रथम, ये जो है, या फिर muazim, ये, ये जो है 1707 से 1712 के बीच तक ये शासन करता है। और शासन के कंडीशन का देखा जाए, मैं पहले ही से बोल दिया, इसके बारे में बता दिया था कि ये जो है इसकी प्रशासनिक व्यवस्था देखा जाए तो बहुत ही ढुलमुल थी। प्रशासन के क्षेत्र में ये पूरी तरह से विफल रहा है, इसीलिए इसे साहेब बेखबर कहा जाता है। muazim को साहेब बेखबर के नाम से जाना जाता है और इसे साहेब बेखबर कहने वाला खफी खां था। यानी खफी महोदय थे जिसे खफी खां कहते हैं, जिनका नाम था खफी खां का ये या खाफी खां का ये, ये इसे जो है साहेब बेखबर कहा है। यानी इसकी एक अन्य उपाधि भी है, शाह आलम प्रथम, बहादुर शाह प्रथम, muazim या साहेब बेखबर, ये इतने नामों से इसे जाना जाता है। और इसने ये साहेब बेखबर जानने का सिर्फ एक ही वजह था कि इसके शासकीय कार्यों के प्रति लापरवाही जबरदस्त थी। ये अपने शासन व्यवस्था में पूरी तरह से विफल था, लापरवाह था। ऐसे कंडीशन में जो है इसे साहेब बेखबर कहा गया खफी खां के द्वारा। इसे आप लोग याद रखिएगा, खफी खां के द्वारा इसे साहेब बेखबर कहा गया है। आगे देखिए कि आगे क्या होता है कि अपने शासकीय अधिकारों का स्वतंत्र रूप से प्रयोग करने वाला कोई मुगल शासक था तो वो कौन था? ये बहादुर शाह प्रथम, शाह आलम प्रथम, साहेब बेखबर या फिर muazim. ये टोटल इतने नामों से जाना जाता है। इसे आप जरूर याद कर लीजिएगा। किसी भी नाम से प्रश्न दे देगा और ये कह देगा साहेब बेखबर किसे कहते हैं, या फिर मुगल शासन का अंतिम शासक जो स्वतंत्र रूप से शासन व्यवस्था चलाने वाला जो था वो कौन था। तो ऐसे कंडीशन में ये जो है अपनी शासकीय अधिकारों का स्वतंत्र रूप से प्रयोग करने वाला जो अंतिम मुगल शासक था वो यही था, शाह आलम प्रथम, मुअज्जम या फिर सिंपल सी बात है साहेब बेखबर या बहादुर शाह प्रथम। तो ये हो गया आपका। अब नेक्स्ट है, इसने क्या किया कि इसके, इसके पिता यानी कि Aurangzeb जो है अपनी शासन व्यवस्था में साम्राज्य विस्तारवादी नीति भी रखा हुआ। इसके बारे में आप भली बात जानते हैं कि सबसे ज़्यादा अगर विवादित कोई शासक रहा है तो Aurangzeb रहा है, और India में Aurangzeb की पूरी तरह से भर्त्सना होती है। ऐसे कंडीशन में ये अपना उत्तर में, द, पूरब में, पश्चिम में अपना साम्राज्य जबरदस्त विस्तार किया हुआ था, परंतु इसकी सबसे बड़ी इसके लाइफ की भूल रही है कि वो दक्षिण भारत में अपने साम्राज्य विस्तार की नीति लाई और दक्षिण भारत में जो भी बढ़ा वो मारा गया। तो दक्षिण भारत में साम्राज्य विस्तार जब Aurangzeb लाया, ऐसे कंडीशन में Aurangzeb जो है इनकी स्थिति खराब हुई, पराजित होते गए। अब देखिए सिखों और मराठों के साथ जहाँ पे उसके संबंध Aurangzeb के खराब थे, वहीं जो है शुरू में muazim भी यही करने की कोशिश किया, Bahādur Shah Pratham भी यही करने की कोशिश किया, परंतु जब इसमें विफल रहा, ऐसे कंडीशन में इसने मधुर संबंध स्टार्ट किया। यानी देखा जाए तो सिखों और मराठों के साथ जो मधुर संबंध की इसने कोशिश की या नीति लाई, परंतु मराठों को इसने एक काम दिया कि दक्कन के जो सरदेशमुखी हैं उसे वसूलने का अधिकार दे दिया। जो दक्कन में सरदेशमुखी चार्ज था वो वसूलने का अधिकार दे दिया, परंतु जो चौथ था उसे वसूलने का अधिकार Azam की मृत्यु के बाद जो उसके चार पुत्र रहते हैं और चार पुत्रों में देखा जाए तो कौन-कौन थे, एक जहांदार शाह, जम, जमान शाह, अजीम उस शान और रफ़ी उस शान। अजीम उस शान यही है जो आगरा पे अधिकार कर लिया था। तो जहांदार शाह, जहां, जहान, जमान शाह, अजीम उस शान और रफ़ी उस शान, ये चारों पुत्र थे जिसका जो है मैं आ, अब अगला व्याख्या उन स, इन लोगों के बारे में दूंगा। अगला मेरा जो लेक्चर जाएगा बहा ये जहांदार शाह से, और जहांदार शाह के बाद जो है इन अब जहांदार भी जो है बहुत ही लापरवाह एक तरह का शासक था। इसकी भी स्थिति यही थी कि किसी तरह से ये जो है बहुत कम शासन किया है। तो अब जहांदार शाह, इसके बाद जमान शाह, रफ़ी उस शान और अजीम उस शान, इनके शासन व्यवस्था कुछ भी नहीं रहे हैं। जहांदार शाह के बाद और भी चला है। उसके बाद मॉडर्न India में पूरी तरह से अब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में प्रारंभ कर दूंगा। पहले जहांदार शाह से शुरू करके इनके छोटे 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 जो है व्यवस्थाएं, क्योंकि प्रश्न यहाँ से भी फर्रुखसियर से पूछ देता है घृणित कायर कौन है, रंगीला शासक कौन है, घृणित कायर, रंगीला शासक, साहेब बेखबर, ऐसे प्रश्न को बार बार बनाया है। तो मैं इसमें कूट मिलाने के लिए दे देता है। तो मैं ये जो है इसके बाद इन लोगों को छोटे छोटे हैं इन लोगों को दे दूंगा, जिससे कि आप लोगों को कहीं से भी कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये जो है मॉडर्न India, आधुनिक भारत आज से प्रारंभ हो रहा है। सुबह में आधुनिक भारत आप लोगों के पास पहुंचेगा और शाम में जो एनसीईआरटी के आपका पोर्शन चल रहा है कक्षा तीन, चार, पाँच और बारह तक चलेगा, वो जो है पर्यावरण का ईवीएस का वो पोर्शन आपका शाम में पहुंचता रहेगा। तो ये जो है आपका आधुनिक भारत यहाँ से शुरुआत हो रही है। आप लोग ध्यान से देखिएगा, क्योंकि मज़ा तो आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद आएगी और ज़बरदस्त आएगी। बहुत बहुत धन्यवाद।